हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे। मैं हरिसव Abhipsa Education For Excellence के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। तो बच्चों, आप लोग का तो पढ़ाई बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से चल रहा होगा, मुझे और पूछने की जरूरत ही नहीं है। हम जो है आज बात करने वाले हैं किसके बारे में भाई, कक्षा दसवीं विज्ञान के आज बात कर रहे हैं हम चैप्टर नंबर कौन सा भाई, चैप्टर नंबर सेवन, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और हम बात करते हैं इकाई नंबर आठ। अब ये इकाई नंबर आठ में तीन चैप्टर हुए हैं सर, कि हमें ये पता है सर कि ये जो है एक, एक इकट्ठा हमें तेरह नंबर का मैनेजमेंट करेगा। और ये चैप्टर जो आपका कौन सा भाई, चैप्टर नंबर सेवन है ना, जो क्या है जिसमें से हमें आज तो बेसिक जानकारी भी लेनी है और साथ में एक तथा दो अंक के जो छोटे छोटे क्वेश्चन है उस पर भी हमें डिस्कशन करना है। तो अब क्या है सर, ये चैप्टर का नाम क्या है भाई, आपका जो लाइफ का जो प्रोसेस है भाई, जैविक प्रक्रिया है, पोषण, परिवहन और श्वसन एवं उत्सर्जन, जो कि बहुत ही जबरदस्त और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आते हैं इससे, है ना, उसके बारे में चर्चा करना चालू करेंगे। ये हो सकता है इसमें आपको थोड़ा वीडियो जो है ज़्यादा मिल सकते हैं, लंबा जा सकता है प्रोसेस, है ना, क्योंकि है ही क्या जैविक प्रक्रिया है आपके, क्या है भाई लाइफ के प्रोसेस है, लाइफ के साइकिलिंग है जो प्रोसेस है उस पर चर्चा कर रहे हैं। कैसे आपका जो क्या होता है भाई परिवहन होता है आपके बॉडी में, कैसे भोजन जो खा रहे हो वो कैसे डाइजेस्ट हो रहा है, कैसे श्वास ले रहे हो वो ओटू जो ले रहे हो वो कैसे चल रहा है, उत्सर्जन कैसे आप जो है मल त्याग रहे हो, जो आप टॉयलेट जा रहे हो, ये प्रोसेस कैसे नेचुरल चल रहा है, ये सब प्रोसेस के बारे में स्टडी हम इस चैप्टर में किए हैं। और आप पूरा डीप पढ़ लिए होंगे भाई, पूरा डीप पढ़ लिए होंगे तो हम इसका पीवाईक्यू डील करेंगे अच्छे से, और कैसे कैसे क्वेश्चन आया गया है उस पर भी, और कुछ क्वेश्चन जो आ सकते हैं एक्सपेक्टेड क्वेश्चन उस पर भी चर्चा करेंगे भाई, ठीक है। तो आपको तो ये पता है भाई कैसे एक बीज है ना, कैसे एक बीज जो है पहले बनता है क्या, पहले अंकुरित होता है अंदर में ही जड़ से, फिर उसके बाद धीरे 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 करके इस रूप में आता है सर, और जाके चार साल पांच साल बाद वो कितना बड़ा होता है सर, इतना बड़ा होता है। फिर जाके देखता हूं मैं कैसे इसका जीवन काल देखता हूं, पता चलता है कि ये बरगद के रूप, अगर यही यही बरगद ले लिया, अगर ये बात की बात है, ये अगर बरगद के बीज हो तो बरगद बन गया, वो कैसे तीन सौ साल तक जी रहा है, कैसे उसका लाइफ का प्रोसेस कैसे चल रहा है, कैसे श्वसन ले रहा है, मतलब कैसे उसके अंदर पानी पहुंच रहा है, कैसे उसका डेवलपमेंट हो रहा है, है ना, कैसे डेवलपमेंट हो रहा है, कैसे उसको खाद दिया जा रहा है, खाद से कैसे वो प्रोसेस जो आगे बढ़ रहा है श्वसन की, जैसे हम लोग यूज़ करते हैं, हम क्या करते हैं भाई यूज़, हम ओ टू यूज़ करते हैं और डाइजेस्ट करते हैं, पूरा पाचन प्रक्रिया होती है, और क्या रिलीज करते हैं भाई, सी ओ टू रिलीज करते हैं। तो ये जो है श्वसन में कैसा काम होता है, ये सब के बारे में हम आपको पता ही है, चैप्टर में भी पता ही है, पढ़ भी लिए होंगे, है ना। और कुछ पता चलता है सर क्या कि कैसे नन्हा सा आपका जो बीज है धीरे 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 देखो एक फल प्राप्त कर लिया, और छोटा मोटा आपको जैसे बोलूँ मैं तो आम जो आप खाते हो जबरदस्त मजे से खाते हो, कब, जब गर्मी के दिन आने वाली कुछ दिनों में, उसमें खाने वाले हो, तो वो आम का प्रोसेस चल रहा होगा कहीं तो, तभी तो आपको क्या मिलेगा भाई, आपको फरवरी और फरवरी, मार्च और अप्रैल, तीन महीने रुक जाओ आप, अप्रैल के एंडिंग तक आपको मिल जाएगा आम। आम देखना शुरुआत में खट्टा लगेगा, क्योंकि क्या होता है भाई पहले से प्रोसेस चालू हुआ रहता है, तो शुरुआती जो दौर में हमें खट्टा मिलता है, फिर दिखते हैं सर कि सब जगह फसल तैयार हो जाता है, सब जगह आम मिलना चालू हो जाता है, फिर देखते हैं कि वो पूरा नेचुरल प्रोसेस कंप्लीट करने के बाद हमें मीठा आम मिलना चालू हो जाता है, है ना। तो सबका एक क्या है भाई, सब जीव जंतु से लेकर सब जो आपके फल जो प्राप्त हो रहा है, सब पौधे हैं, उसका एक साइकिल चलता रहता है, उसका भी लाइफ का प्रोसेस चलता रहता है, उसमें भी श्वसन, उसमें भी परिवहन, उसमें भी उत्सर्जन की प्रोसेस चलता रहता है भाई, है ना। तो हम बात करते हैं कि हम जो मनुष्य है उसके भी जो हम खा रहे हैं, है ना, जैसे मैं बात करूं, आप सुबह उठ रहे हो, फ्रेश हो रहे हो, उसके बाद लंच कर, सॉरी ब्रेकफास्ट कर रहे हो, फिर दोपहर में आप लंच कर रहे हो, तो ये सब प्रोसेस हो रहा है, है ना। तो उसके बाद आपको एनर्जेटिक फील हो रहा है कि नहीं? एनर्जेटिक फील होता है, क्यों? क्योंकि आप क्या कर लिए भाई, फूड खा लिए, है ना, मतलब खाना वाना खा लिए, लंच कर लिए। मतलब ये हुआ सर कि खाना खाना जो है कहीं ना कहीं हमारे ऊर्जा सिस्टम, एनर्जी सिस्टम पर डिपेंड करता है। क्यों? क्योंकि आपके शरीर में जितना एनर्जी है वो कहीं ना कहीं आपके खाने से आ रहा है। मतलब ये बोल सकता हूँ कि सर इंसान का खाना खाना, मनुष्य का खाना खाना उनको ऊर्जावान बनाने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। अब वो, वो तो हो गया, ठीक है, अब दिन भर खा लिए, है ना, दोपहर तो खा लिए, फिर रात में भी खा लिए, शाम को भी खा लिया, दिन भर खाई दिए, लेकिन अगले दिन के लिए भी आपको क्या रहना है, एनर्जेटिक रहना है। तो क्या एक दिन खाए रहने से आप अगले दिन भी एनर्जेटिक रह पाएंगे? चलो रह भी लिए, चलो फिर तीसरे दिन की बात करूं, तीसरे दिन भी एनर्जेटिक रह पाएंगे? खुद सोचिए, तीसरे दिन के लिए भी आपको कुछ खाना पड़ेगा। तो मतलब ये है सर कि खाना पीना जो है हमारा पूरा डे बाय डे चलता रहेगा, हमें हर दिन खाना पड़ता है। अब ये खाना पड़ता है क्यों? क्योंकि हमें एनर्जी चाहिए, एनर्जी चाहिए तो ये है सर कि खाते बस रहने से एनर्जी मिल रहा है, तो सर हमारा जो खा रहे हैं वो जाता कहाँ है? अब आप बोलोगे सर खाते हैं फिर हम चले जाते हैं क्या भाई, मल त्याग करने चले जाते हैं, फ्रेश हो जाते हैं, फिर वो भी चला गया और क्या हो गया, हमारा एनर्जी बना हुआ है। तो कैसे एनर्जी बना हुआ भाई? जो खाना आप जो खा रहे हो वो मल त्याग करने के बाद निकल जा रहा है अगर, तो आपके शरीर में एनर्जी कैसे बच रहा है? इससे ये समझ में आया सर कि खाना जो है कहीं ना कहीं हमारे बॉडी में भी, हमारे ब्लड में भी, हमारे शरीर में जो क्या है कार्बोहाइड्रेट, स्टार्च, इस सब के मात्रा जो है, प्रोटीन की मात्रा जो है हमारे ब्लड में फ्लो होता है जब वो पाचन तंत्र हो जाता है। अब पाचन पाचन तंत्र में पाचन हो जाता है कब? जब हम खाए हैं, तो खाए पाचन किए तब हमारे शरीर में वो क्या हो रहा है भाई, पूरे शरीर में फ्लो हो रहा है और मल भी त्याग करने के बावजूद भी हमारे शरीर में एनर्जी बचता है, क्योंकि पाचन होने के बाद वो हमारे रुधिर में, हमारे ब्लड में वो क्या होता है भाई, एनर्जी का फ्लो होता है हमारे पूरे सर्कल में, हमारे पूरे बॉडी में चलता रहता है। बात यहाँ तक समझ में आई। ये कुछ बेसिक जानकारी थी। खाना पीना भी जरूरी है, चाहे चाय बिस्किट से ही आप पोहे ही सही, लेकिन कुछ खा रहे हो आपकी बॉडी में वो ऊर्जावान बनाने के लिए जरूरी होता है। फिर मल त्याग करना भी जरूरी होता है, क्योंकि आपको नए दिन के लिए भी खाना जरूरी है, खाना है तो उसके लिए कुछ यहाँ से बॉडी से निकालना पड़ेगा ना भाई। तो ये सब प्रोसेस बहुत जरूरी हो जाता है। तो इसी चैप्टर में हम इसके बारे में डिस्कशन करेंगे भाई। तो कुछ क्वेश्चन भी देख लेंगे इस चैप्टर में क्या क्या क्वेश्चन है सर जो इंपॉर्टेंट है, इसके बारे में भी चर्चा करेंगे, है ना।
और धीरे धीरे हर एक वीडियो में आपको कुछ बेसिक जानकारी भी देंगे इस चैप्टर का। ज़्यादा डिस्कशन नहीं करेंगे क्योंकि पूरा डिस्कशन मैं आपको हमारे ऐप में, Abhipsa ऐप में पूरा दे चुका हूँ। लेकिन हमारा इस एग्जाम सीरीज मिशन है, इसमें हमारा पूरा पीवाईक्यू डील करने का जो हमारा उद्देश्य है वो आपके लिए हम ला रहे हैं, तो हम बिल्कुल इस पर चर्चा जरूर करेंगे भाई। तो हाँ चलो हम बात करते हैं कुछ क्वेश्चन का भाई। क्या क्वेश्चन आया था सर? हाँ तो क्वेश्चन आने से पहले कुछ चीज़ और जान लेना भी ये जरूरी है। क्या कि सर ये परासरण वर्ड, ये परासरण वर्ड क्या होता है, परासरण होता क्या है, इसके बारे में भी जान लेते हैं। साथ ही साथ ये एक वर्ड आता है विसरण, ये क्या होता है सर? ये कहीं ना कहीं डिपेंड करता है क्या, सांद्रता पर। सांद्रता मतलब क्या, गाढ़ापन बोलते हैं जिसे। गाढ़ापन मतलब क्या? अब बोलोगे सर गाढ़ापन क्या है, तो ये तो पता ही है ना भाई, आप जो है दही खाते हो या फिर ये बोलूं दूध पीते हो, दूध को जो बनता है प्रोसेस है ना, उसके बाद बनता है जो क्या, गाढ़ापन जो बनता है, है ना, खट्टा बनता है दही, वो कितना गाढ़ा रहता है, वो जो एकदम क्या रहता है उसमें, ये बोलूं कि उसको आप तरल रूप में पी नहीं पाते उसको, ऐसा फील होता है कि इसमें कुछ डला है। या फिर साफ साफ शब्दों में बोलूं कि आप शहद, हनी के बारे में जानते ही हैं, हनी कितना ज़्यादा क्या रहता है, गाढ़ा रहता है, वही श्यानता है उसका, वही क्या है भाई, वही तो गाढ़ापन कहलाता है, सांद्रता वही है, है ना। तो जिस सांद्रता के आधार पर हमें परासरण और विसरण का क्वेश्चन आता है, जो कि 2020 में पूछा गया था भाई, ये कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, दो नंबर में भी आ सकता है ये सब चीज। तो क्या होता है सर परासरण, जब पदार्थ के अणु एक अर्धपारगम्य झिल्ली से, है ना, अर्धपारगम्य झिल्ली से, सेमी सेमी परमेबल बोलते हैं जैसा झिल्ली को, पॉलिथीन को, है ना, झिल्ली से के सापेक्ष कम सांद्रता से अधिक सांद्रता की ओर गति करते हैं, तब इस क्रिया को परासरण कहते हैं। तो परासरण क्या बोलते हैं भाई, कम सांद्रता से, मतलब जिधर का डेंसिटी कम है, सॉरी जिधर का कंसंट्रेशन कम है, वो ज्यादा कंसंट्रेशन की ओर सेमी परमेबल से, क्या मतलब क्या, आपके अर्धपारगम्य झिल्ली से जब मूवमेंट हो, है ना, मतलब जहां का सांद्रता कम और ज्यादा की ओर बढ़े, तो उस घटना को, उस रिएक्शन को या फिर उस प्रक्रिया को मैं बोलूंगा क्या, परासरण बोलूंगा। बात समझ में आई? कुछ इंपॉर्टेंट चीज है, इसको याद रखना जरूरी है, ठीक है। अब दूसरा क्या है, विसरण क्या बोलता है सर? विसरण बोलता है कि वह क्रिया जिसमें पदार्थ के अणु अधिक सांद्रता से कम सांद्रता की ओर, जस्ट उल्टा। अब हाई डेंसिटी से मतलब ये बोलूं कि ऊपर से ऊपर वाले जो लोग हैं वो नीचे उतर रहा है, है ना, और जो नीचे वाले लोग हैं वो ऊपर जा रहे हैं, वो हो गया परासरण। और जो विसरण बोलता है ऊपर से नीचे की आना, मतलब अधिक सांद्रता से कम सांद्रता की ओर जाना क्या कहलाता है सर, वो कहलाता है विसरण। ये बात समझ में आई भाई, यहाँ तक की बात समझ में आई? ये पूछा जाता है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है भाई। कब पूछा गया था सर? ये पूछा गया था 2020 में पूछा गया था, 2020 में पूछा गया था, ठीक। बात समझ में आई यहाँ तक? आगे बढ़े, अब कुछ क्वेश्चन देखते हैं सर। क्या क्या क्वेश्चन आया था सर? रिक्त स्थान पूर्ति कीजिए आया था। क्या पूछा गया था? रक्त में शर्करा की मात्रा को नियंत्रण कौन करता है भाई? ये, ये क्या है भाई, एक हार्मोन है, हार्मोन कौन सा करता है भाई? इसका आंसर आपको पता है क्या?
इंसुलिन नामक एक क्या है भाई, हार्मोन होता है, जो कि 2017 2018 पूछा गया था, वो जो है क्या करता है, रक्त के, रक्त में शर्करा की मात्रा को नियंत्रण करता है। ठीक है, यहाँ तक की बात समझ में आई। अब देखो और क्या क्वेश्चन सर, पौधों में गैसों का आदान प्रदान खाली स्थान के द्वारा होता है। गैस, देखो पौधों में गैसों का आदान प्रदान किसके द्वारा होता है भाई, रंध्र, सुने होंगे नाम, रंध्रों के द्वारा होता है। गलत लिख दिया, देखो रंध्रों, है ना, ये भी इसका आंसर क्या होगा, रंध्रों के द्वारा होता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था भाई, तुम्हें डील करना जरूरी है। 2017 में पूछा गया था ये, 19 में और 2017 में भी ये भी पूछा गया था ना, और रिपीट भी होता है ये सब। देखो देखो 17 पूछा है, 19 में पूछा है, हो सकता है 23 में इसी को पूछ दे, हो सकता है ये भी पूछ दे सर कि इंसुलिन नामक हार्मोन का यूज होता है, ये पूछ दे। देखो कैसा क्वेश्चन का लेवल कैसा आएगा, देखो ये बोलता है सर कि इंसुलिन नाम के जो हार्मोन है वो रक्त में शर्करा की मात्रा का नियंत्रण करता है, है ना, मेंटेन करता है। अब ये क्वेश्चन कैसे पूछ दिया, वो बोल दिया इंसुलिन नामक हार्मोन का उपयोग होता है, चार ऑप्शन दे दिया। अब कैसे करोगे, चार ऑप्शन में दे दिया क्या, वो बोला कि रक्त में शर्करा की मात्रा का नियंत्रण, दूसरा शर्करा, शर्करा की मात्रा का नियंत्रण नहीं कर पाना, नहीं होता इससे, ऐसा भी बोल दिया। या फिर ये भी बोल सकता है कि बॉडी में मतलब शरीर में थक्का का निर्माण कर देता है, रक्त का थक्का हो जाता है, थक्का का निर्माण हो जाए, उसके बाद और ऑप्शन दे दिया चौथा में इनमें से कोई नहीं। पांचवा ये बोल दिया कि तंत्रिका तंत्र में, पाचन तंत्र में आवश्यकता होती, बहुत सारा वो ऑप्शन दे सकता है, लेकिन आपको किसमें जाना है भाई, रक्त में शर्करा की मात्रा का नियंत्रण कंट्रोल करने के लिए ही इंसुलिन नाम के किसका यूज होता है भाई, हार्मोन का यूज होता है। क्वेश्चन मतलब मेरा ये कहना है कि एक क्वेश्चन सिर्फ क्वेश्चन एक ही नहीं है, वो चार पांच तरीके से आपसे पूछ सकता है भाई। ठीक है, यहाँ तक की बात समझ में आई। अब देखो और क्वेश्चन देखो, यकृत से खाली स्थान का स्राव होता है भाई, किसका स्राव होता है भाई, यकृत से, पित्त के होता है, पित्त, पित्त जिसके बारे में बात किया था मैं, है ना। खैर पूरा मैं बात किया हूँ आपके ऐप में, अच्छे से बात किया हूँ इस बारे में, लेकिन फिर भी ये जानना जरूरी है। 2022 में पूछा गया था सर पित्त की क्या होता है भाई, स्राव होता है आपके यकृत में। यहाँ तक की बात समझ में आई भाई। आगे बढ़े, आगे देखते हैं चलो क्या क्या क्वेश्चन और आया था सर। देखो ये क्या बोलता है सर, खाली स्थान द्वारा स्रावित होने वाली एंजाइम एमाइलेज, ट्रिप्सिन और लाइपेज है। अब ये क्या आएगा इसका आंसर भाई बताओ, क्लियर बताओ भाई इसका आंसर। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा भाई, इसका आंसर हो जाएगा क्या, अग्नाशय। क्या हो जाएगा, अग्नाशय। लिख दूं यहाँ पास अग्नाशय, अग्नाशय। ठीक, बात समझ में आई बच्चों यहाँ तक। अब आगे बढ़े, आगे देखते हैं क्या है सर, आमाशय में स्रावित होने वाली एंजाइम खाली स्थान है। और एक और क्वेश्चन बाईस में पूछा गया था, ये एम पूछा गया था, ये बी में, और ये सेट सी में पूछा गया था। जीवों द्वारा भोजन ग्रहण करने की प्रक्रिया की क्रमबद्ध प्रक्रिया खाली स्थान कहलाती है। अब देखो बाईस में पूछा गया था, इजी क्वेश्चन है, आमाशय में क्या स्रावित होती है भाई, मैं डील किया था, अगर डील नहीं किया तो आप तो पढ़े ही होंगे, बता सकते हैं क्या इसका आंसर, बिल्कुल आप दीजिएगा कमेंट बॉक्स में। ठीक है, अब देखो क्या है, जीवों द्वारा भोजन ग्रहण करने की क्रमबद्ध प्रक्रिया क्या कहलाती है भाई, पोषण। क्या कहलाती है, पोषण। क्यों, भाई वही तो भोजन करोगे, भोजन करने के बाद आहार, पोषण, ये सब इसी की श्रेणी में आता है। जीवों द्वारा भोजन करने की जो क्रमबद्ध प्रक्रिया, क्रमबद्ध मुख से ग्रहण करना, मुख अब नली से आपके क्या होता है भाई, पाचन तंत्र स्टोमक जो आपके पेट में जाता है, फिर डाइजेस्ट होता है, पाचन क्रिया होती है, फिर आपकी पूरा बॉडी में कार्बोहाइड्रेट से लेकर प्रोटीन सब फैलता है, फिर आपको ऊर्जा प्रदान होती है। ये सब पूरा प्रोसेस आपकी इस चैप्टर में है जबरदस्त तरीके से भाई। इस पर जैसे क्वेश्चन आएगा, क्वेश्चन के साथ साथ हम डील करेंगे इस पर और चर्चा करेंगे, एकदम ज़्यादा बेसिक्स पर नहीं जाएंगे हम, जितना आपको जरूरी जितना लिखना है उस पर चर्चा करेंगे भाई, ठीक है। यहाँ तक की बात समझ में आई, इसका आंसर बिल्कुल आप कमेंट बॉक्स में दीजिए, है ना। अब देखते हैं कुछ और क्वेश्चन जो कि दो नंबर के क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है, इस चैप्टर से जानकारी भी हमें लेना है अगर, तो देख लेते हैं भाई। क्या है सर, पूछता है क्या, रुधिर क्या है, इसके बारे में समझाओ। रुधिर एक तरल संयोजी ऊतक है, यह हमारे शरीर के अंदर विभिन्न पदार्थों के परिवहन का कार्य करता है। भाई ये तो पता ही है, क्या क्या ब्लड से संबंधित है, ये ब्लड ही है। तो रुधिर क्या बोलता है सर, ये एक तरल संयोजी ऊतक है, तरल संयोजी ऊतक। तरल मतलब क्या, लिक्विड फॉर्म में क्या होता है भाई, लिक्विड फॉर्म में आपके बॉडी में रहता है, जो कि क्या करता है, विभिन्न पदार्थों के परिवहन का कार्य करता है। अभी मैं बोला कि आप जो खा रहे हो ग्लूकोज पहुंच रहा है बॉडी में, वो कौन पूरा मूवमेंट कर रहा है। मैं जो इतना बोल पा रहा हूँ, जो आपके लिए वीडियो बना रहा हूँ, कहीं ना कहीं मेरे अंदर में क्या है भाई, कुछ ना कुछ आपके फ्लो हो रहा है। क्या खाने पीने की, जैसे मैं सुबह चावल खाया अगर, तो चावल खाने के बाद जो मुझे मिल रहा है कार्बोहाइड्रेट, वो मेरे पूरा बॉडी में फ्लो हो रहा है, इस कारण से एनर्जी मुझे मिल रही है और मेरा आवाज़ जो है आपके तक पहुंच पा रहा है। यहाँ तक की बात समझ में आई। अब मैं मीठा कुछ चीज़ खाया, मीठा चीज़ जस्ट लाइक जैसे मैं चलो जलेबी खा लिया, है ना, जलेबी खाया तो वो मेरे बॉडी में क्या ला दिया, ग्लूकोज ला दिया, वो भी चल रहा है। मतलब पूरा बॉडी में आपका चल रहा है भाई ये ये सब चीज़ प्रोसेस जो है आपके हर एक बॉडी में होता रहता है, हर एक सेल में, हर एक आपकी कोशिका में, हर एक नली में, आपके नस में ये सब चलता रहता है। तो रुधिर जो है क्या हो, इसका आंसर दे दोगे भाई, 2020 में पूछा गया था, ठीक है। कुछ और क्वेश्चन देखते हैं सर, क्या बोलता है, एटीपी को ऊर्जा मुद्दा क्यों कहते हैं, बताइए भाई। एटीपी, एटीपी क्या होता है भाई, हमारे शरीर में ऊर्जा प्रमुख रूप से एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट, एटीपी, एडिनोसिन, ए मतलब एडिनोसिन, टी मतलब ट्राइफॉस्फेट, पी मतलब फास्फेट नामक पदार्थ के रूप में संचित होती है, इसलिए इसे ऊर्जा मुद्रा कहते हैं। ए मुद्रा है ना, मुद्दा लिख दिया हूं गलती से। क्या बोला कि एटीपी को ऊर्जा मुद्रा क्यों कहते हैं, क्यों? क्योंकि सर ये जो है ऊर्जा का प्रमुख रूप है और ये पदार्थ के रूप में संचित होती है कहाँ भाई, हमारे बॉडी में, हमारे शरीर में। इस कारण से एडिनो एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट, ये बिल्कुल अगर एग्जाम में ना पूछे तो ये कंपटीशन एग्जाम में पूछा जाता है, एटीपी क्या कार्य होता है, है ना, तो ये सब क्वेश्चन पूछा जाता है, बेसिक क्वेश्चन है जिसको मैं डाल रखा हूँ और एक जानकारी भी रहना जरूरी है, ठीक है। और कुछ क्वेश्चन आ सकता है, क्या पूछता है, पौधे में पाए जाने वाले किन्हीं दो संवहन ऊतकों के नाम लिखे, जो कि क्या भाई, जाइलम और फ्लोएम, जिसके बारे में चर्चा कर चुका हूं भाई, ठीक है। ये क्या है भाई, पौधों में पाए जाने वाले दो संवहन ऊतक है। यहाँ तक की बात समझ में आई भाई। चपटे कृमि एवं केचुआ के उत्सर्जी अंग के नाम बताइए। उत्सर्जी अंग मतलब जहां से वो लोग क्या करते हैं, जो भोजन डाइजेस्ट किया जाता है उसको निकालते हैं, उत्सर्जी अंग। जैसे कि हमारे क्या भाई, मूत्राशय और आपके गुदा द्वार से क्या किया जाता है भाई, मल का त्याग किया जाता है, है ना। तो ये से ऐसे है चपटे क्रीम और कृमि और केचुआ में क्या होता है सर, जंतु का नाम है चपटे क्रीम, है ना, और केचुआ उसका उत्सर्जन क्या है भाई, ज्वाला कोशिका बोलते हैं उसको, और इसको बोलते हैं नेफ्रीडिया। कुछ बेसिक क्वेश्चन है दो, जो कि आपको दो नंबर के लिए इंपॉर्टेंट है भाई। अब यही क्वेश्चन को भी वो क्या दे सकता है सर, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में दे सकता है। चपटे कृमि लिख दिया लेफ्ट में, राइट में लिख दिया क्या ऑप्शंस, आपको टिक करना है, सही जोड़ी मिला देना है। फिल इन द ब्लैंक्स में भी दे सकता है, घबराना नहीं है, बस ये क्वेश्चन का लेवल है, क्वेश्चन का लेवल कभी भी बढ़ा सकता है भाई, है ना। लेकिन जनरली क्वेश्चन जो है तीन चैप्टर आने वाले हैं इससे, इस यूनिट में, वो इसमें ना आकर के उससे पूछ देगा, उससे ना आकर के इससे पूछ देता है, है ना। लेकिन ज़्यादातर क्वेश्चन जो है घुमावदार नहीं रहता, सिंपल स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन रहता है, ठीक है। यहाँ तक की बात समझ में आई। अब, अब देखो यहाँ तक तो समझ में आ गया सर, दो नंबर क्वेश्चन और कुछ बच गया होगा, तीन नंबर क्वेश्चन, उस पर हम नेक्स्ट लेक्चर में मिलेंगे। वीडियो को फालतू लंबा नहीं करते, आपके लिए जितना था ये जो दो नंबर और एक नंबर बेसिक क्वेश्चन उस पर हमने चर्चा कर रखा है भाई। अब नेक्स्ट क्वेश्चन में देखेंगे, बड़ा बड़ा क्वेश्चन आने वाला है इस चैप्टर से, उस पर भी चर्चा करेंगे और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में बात करेंगे, ठीक है बच्चों। तो यहाँ तक के बात तो समझ में आ गई होगी। और बस जैसे कि हमारा एग्जाम सीरीज मिशन 2023 चल रहा है, अब हर कोई हर सब चीज़ जितना भी आपके दोस्त यार है वो सब भी इसके लाभ उठा रही होंगे। बिल्कुल जिन लोग तक नहीं, नहीं पहुँचे उन लोग तक पहुँचाइए और बिल्कुल शेयर जम के करते रहिए भाई। तो आज के लिए इतना करते हैं भाई, मिलते हैं हम नेक्स्ट लेक्चर में। धन्यवाद।